हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, बोर्ड से एक ख़ास अपडेट, ख़ास खबर आप सभी के लिए आई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। क्या अपडेट है दोस्तों? नई भर्ती को लेकर के अपडेट है। एक नई भर्ती जारी होने वाली है। नई भर्ती के अंदर आपके लिए नए नए पोस्ट यहाँ पे बनाए जाएंगी और उसके अंदर काफ़ी सारे विद्यार्थियों को आगे आकर के एग्ज़ाम देने का, नौकरी लेने का मौका मिलेगा। तो कौन सी पोस्ट है, कौन सी भर्ती है, कितने पद होंगे, कौन सा डिपार्टमेंट करा रहा है, वो सब अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक ज़रूर देखना। देखो यार, जो वीडियो मैं लेके आता हूँ, सिंपल सी बात है, कोई उसमें कॉमेडी नहीं होती। बहुत से लोगों को बोरियत भी फील होती है, लेकिन जिसे अपने करियर की टेंशन है, है ना, जो सीरियसली स्टडी करता है, सीरियसली कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करता है, उसके लिए वीडियो बेस्ट होती है। लेकिन कई लोगों को बोरियत फील होती है। बोरियत तो होगी क्योंकि इसमें कोई किसी भी टाइप की कॉमेडी, किसी की भी टाइप का हंगामा या ऐसा कोई भी मतलब ऐसी हरकत नहीं है। तो डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट किस साइड है। लेकिन ये वीडियो आपके लिए करियर मेकर वीडियो होती है, क्योंकि हर एक वीडियो में मेरे कंटेंट जो है वो स्टूडेंट से रिलेटेड होता है। अगर नहीं होता तो आप बता दो यार, ठीक है ना। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रदेश में बहुत जल्द पटवारियों की भर्ती होने वाली है। कितने पटवारियों की? उनतीस सौ अठानवे पटवारियों की, दो हज़ार नौ सौ अठानवे पटवारियों की। प्रदेश में जल्द होगी दो हज़ार नौ सौ अठानवे पटवारियों की भर्ती। राजस्व मंडल ने शुरू की तैयारी, अभी स्टार्ट कर दी है तैयारी। अजमेर राज्य में जल्द ही दो हज़ार नौ सौ अठानवे पदों पर पटवारियों की भर्ती की जाएगी। राजस्व मंडल ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसका प्रस्ताव अगले सप्ताह राजस्व विभाग को भेजा जाएगा। इसमें उन्नीस सौ सात रिक्त पद हैं, जबकि इस वर्ष की बजट घोषणा के छब्बीस जिलों के एक हज़ार पैंतीस पटवार सर्किलों ने एक हज़ार पैंतीस नवसर्जित पद हैं। देखो, उन्नीस सौ सात तो वो हैं जो कि खाली पद हैं और एक हज़ार पैंतीस पद वो हैं जो नए बनाए गए हैं। इसके अलावा इक्कीस नवीन तहसीलों में छप्पन नवीन पटवारी और चाहिए। टोटल कुल मिलाकर के उनतीस सौ अठानवे, कितने दोस्तों? उनतीस सौ अठानवे पदों पे ये भर्ती की जाएगी। सिंपल सा फैक्ट है, सिंपल सा फंडा है, ठीक है। अगले सप्ताह में जब ये मतलब उसको notification भेजेंगे राजस्व विभाग को, तो जाहिर सी बात है एक महीने के अंदर अंदर आपको ये भर्ती देखने को मिलेगी। तो जो भी इंटरेस्टेड है, जो पिछली बार रह गए थे, जिनका सपना रह गया था किसी कारणवश पटवारी बनने का, उनके लिए तो अब गुड न्यूज़ है ही। वो लोग अब पटवारी में आवेदन कर सकते हैं और अपना एग्ज़ाम की तैयारी करके पटवारी की जॉब पा सकते हैं। क्लियर है ना दोस्तों? तो ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट।
उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कर देना। और दोस्तों अब से आपके लिए चैनल के ऊपर काफ़ी सारे वैल्यूएबल कंटेंट आने वाले हैं, तो अपने आप को उस हिसाब से अलर्ट और एक्टिव कर लो चैनल के ऊपर। मैं सीधी सी बात बता रहा हूँ यार कि इसके अंदर मतलब जैसा मैं आपको कई दिन से बता रहा था कि जीएस के टॉपिक्स मैं लेके आऊँगा, और जीएस आपका ऐसा है जो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोग एक्टिव हो जाओ अब जीएस पढ़ने के लिए भी इस चैनल के ऊपर, ठीक है। तो ये था दोस्तों अपडेट। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना। इसके अलावा जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं भाई आप सभी के लिए चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है, आप लोग वहां से वीडियोस देख सकते हो। और हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.